तरगत जो पहले एक वीक मनाया जाता था हर साल आपको पता होगा तो इस साल गर्णने डिसिजन लिया है कि एक मंथ सेलिब्रेट किया गया है इसमें अवेरनेस जेनरेट हो जाएगी लोगों के साथ इंटरेक्शन हो जाएगी लोगों को बताया जाएगा कि जो ट्रांसपोर डिपार्टमेंट है वो बढ़ चड़के हिसा ले रहा है लोगों की सेफटी और सिक्यूरिटी के लिए तो इसमें शामिल होगा ड्राइवर्स के साथ इंटरेक्शन उनकी हैल्थ चेकप भी हो जाएंगे इसमें आई चेकप हो जाएगा इसके साथ साथ इनको अवेरनेस द अब इसके अलावे हम इनको बता हुएरनेंश machinery कर रहे हैं कि रोड सेफटी में ये कैसे contribute कर सकते इसमें क्या कर रहे हैं कि हम इनको को रहे हैं क्या विपता होता है लोगों को लेकिं हम एमसाइज कर रहे हैं डिमिटिंग डिवाइस जो है वो कही गाड़ियों में निकाल दी जाती है सिर्फ इसलिए कि वो 60 से अबव जाना चाह रहे हैं तो हम लोगों में यही जनरेशन रिलीफ फंड है जो कि एक लाख रुपया मिलता है एक एक एक्सिडेंट विक्टम को जिसकी डेथ हो जाती है उसकी फैमिली को मिलता है वो भी बताया गया ड्राइवर्स को यहां पे आपके मादियम से भी मैं जेनरल पब्लिक को बताना चाहती हूं कि जब एक्सिडेंट हो जाता है उसके नाम की एक फायर दर्श कर दी जाए और लीगल हैर की सर्टिफिकेट अगर आ जाए तो इमीजेटली विदिन वन डे विदिन 24 आवर्स जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है वो एक लाख रुपया उसकी फैमिली को पहुंचा देगा ताकि उसकी जो मु हमारे सुमो स्टैंट के ड्राइवर हैं वो अपने आपको बहुत जादा एक्जर्ट कर रहे हैं उनकी बिमारियों का पता नहीं चल रहा है बीपी है किसी को किसी को शूगर है किसी को आई का इंफेक्शन है प्राब्लम है आई साइट वीक है तो उसके लिए हम एक और्गन करेंगे एक हैल्थ चेक अपने थैंक्ट